मेरे परिवार जनो जहां जहां भाजपा की डबल इंजिन सरकार है वहां वहां केंद्रा के हर योजना तेजी से जमिन पर उतरती है या फिर भाजपा की स्दाजे सरकारे अपना भी कुछ उसमें जोड़ करके देती है जहां जहां भाजपा सरकारे हैं वहां पी-म किसान सनमाद दीती के 6,000 रुपिये के साथ भाजपा की राजपा की सरकार भी अपनी तरब से 6,000 किसानों को और जोड़ करके देती है अब मैं राजप्तान भाजपा के नेताओं को बढ़ाई देता हूं उन्होंने भी संकल्प किया है कि 3 दिसमर को बाद भाजप की सरकार बनने के बाद किसान को 6,000 रुपिया और यानि अब 12,000 रुपिया मिलना शुदू हो जाएगा लेकिन भाजयों बैनों किसान विरोधी गरीब विरोधी कॉंग्रेश सरकार आपके हित में ऐसा कोई फैसला लेही नहीं सकती है एक और उदान में देता हूँ गरीबों को पक्का आवाद देने की होजना लेकिन राजस्तान में हम पूरी कोशित के बाद भी अभी तक लगबग 20,000 गरीब बना पाये हैं यहां पाली जिले के गावों में भी 35,000 से अधिक गर बने हैं इनकी संख्या बहुत जादा हो सकती थी लेकिन राजस्तान की गरीब विरोधी सरकार ने गरीबों के घर मनाने में लगाता अरचने लगाई और मुझे भी हली पैड़ पर कारकरता मिले वो बजा रहे थे कि जब भी रेजिस्ट्री होती थी तो राजस्तार की सरकार ओनलाइन को सब बंद कर देती थी और अफलाइन कर देती थी और अधिन बोले हमारा रेजिस्ट्री नहीं होती दिए अधा पाप करते थे ये गरीब विरोधी कैसे मान सिकता है भाईयों भेनों आप मेरा एक काम करेंगे करेंगे आपके गाउं में आपके शहर में किसी भी महले में कोई फुटपांत पर रहता है कोई जुग्ई जोपणी में रहता है कोई कच्चे तूटे-फुटे मकान में रहता है उसको बता देना कि मोदी जी पाली आए थे और मोदी जी ने कहा है कि 3 दिसंबर को बीजेपी की सरकार बनने के बाद ये गरीबों को पक्का घर देने का काम फिर से चालू होगा और उनका घर भी बन जाएगा ये काम करोगे जाकर के बताओगे ये मोदी की गैरंटी है बताओगे साथ यो राज़तान में हर घर नल से जल पहुंचाने के अभ्यान को भी कॉंग्रेस ने लूटने का काम किया है हर्याना और गुज्राप में भाज़पा सरकारों ने सत्प्रतीशत घरों तक नल से जल पहुंचाया है लेकिन राज़तान में अभी तक आधी आबादी तक भी पानी पहुंचा नहीं है माता और बहनों से उनकी क्या दुश्मनी है मुझे समझ नहीं आ रहा है वरना सबसे पहला काम कोई पानी पहुंचाने का करता और तब मेरी माता बहने इतना आशिरवाद देती लेकिन उन्होंने नहीं किया किया तो नहीं होने भी नहीं दिया मैं दिल्ली से नल के लिए पैसा भेजता हूँ पाइप के लिए पैसा भेजता हूँ और यहां कॉंग्रेस ही कागजों पर नल लगाते हैं और पैसे डकार कर जाते हैं राजस्तान को पानी की समस्याओं मुक्त करने के लिए कॉंग्रेस ने भी अगर आपको पानी चाहिए तो आपको ये काम करना पड़ेगा करोगे अगर आपको पानी चाहिए तो कॉंग्रेस से मुक्ति पानी होगी